हेलो दोस्तों, आपके अपने मरुधरा यूट्यूब क्लास पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपके लिए टेस्ट सीरीज नंबर वन लेकर आया हूँ और टेस्ट सीरीज नंबर वन है आपकी राजस्थान की बोलियाँ, क्योंकि चाहे पटवारी का एग्जाम हो, RAJASTHAN HIGH COURT का एग्जाम हो, या फिर उसके अलावा CONSTABLE भर्ती का एग्जाम हो, उसके अलावा राजस्थान के जितने भी एग्जाम रहते हैं, छोटे से लेकर के बड़े एग्जाम में, हर एग्जाम में बोलियों से क्वेश्चन आते हैं। एक से दो क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। और दोस्तों हंड्रेड परसेंट गारंटी दे रखा हूँ, क्योंकि मैं इसकी थ्योरी पहले पढ़ा चुका हूँ। उसके अलावा ये टेस्ट सीरीज है, दो टेस्ट सीरीज में आपको पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आपको साठ के लगभग पूरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि बोलियों में से बनते हैं पूरा आपको कवर करवा दूंगा। इसलिए आप वीडियो के लास्ट तक बने रहिए, आपका सिलेक्शन हो रही है, मेरी गारंटी दे रहा हूँ, इससे कहीं बाहर आपके क्वेश्चन नहीं जाएंगे। तो दोस्तों अब हम शुरू करते हैं यहाँ पर राजस्थान की बोलियों में। जो पहला क्वेश्चन है, हाड़ौती बोली राजस्थान के जिस क्षेत्र में प्राय नहीं बोली जाती वह क्षेत्र कौन सा है? पहला झालावाड़ क्षेत्र, दूसरा कोटा क्षेत्र, तीसरा भरतपुर क्षेत्र, चौथा बूंदी क्षेत्र। दोस्तों आप फटाफट चैटिंग बॉक्स में या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, जल्दी से जल्दी हमें बताइए आपके कितने क्वेश्चन राइट है, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इसको शेयर कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट इससे जुड़ सके और उनका सिलेक्शन श्योर हो चुके, हो सके दोस्तों। और दोस्तों पहला है हमारा झालावाड़, दूसरा कोटा, तीसरा भरतपुर, चौथा बूंदी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा, हाड़ौती बोली राजस्थान के जिस क्षेत्र में प्राय बोली जाती है वह क्षेत्र नहीं बोली जाती, वह क्षेत्र कौन सा है? दोस्तों आप यहाँ पर काफ़ी ध्यान से पढ़ना कि कहाँ पर बोली जाती है या नहीं बोली जाती है, क्योंकि जल्दबाजी में हमारा क्वेश्चन सही गलत हो जाता है। इस कारण से आप बिल्कुल क्वेश्चन को सावधानी पूर्वक पढ़े और आराम से पढ़कर ही वहाँ पर जवाब दे एग्जाम में। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा भरतपुर है, क्योंकि झालावाड़, कोटा, बूंदी और, और बारां में हाड़ौती बोली जाती है। उसके अलावा जो भरत, भरतपुर और धौलपुर क्षेत्र ऐसा है जहाँ पर कौन सी भाषा बोली जाती है, वहाँ पर ब्रज बोली जाती है। और क्यों बोली जाती है? क्योंकि यूपी के पास में पड़ता है, यूपी की बॉर्डर पर आता है, इस कारण से यहाँ पर ब्रज भाषा का प्रभाव, इस कारण से यहाँ पर ब्रज भाषा बोली जाती है। दूसरा क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सी अकादमी स्वर मंगला नामक पत्रिका का प्रकाशन करती है? यहाँ पर पूछा है स्वर मंगला नामक पत्रिका का प्रकाशन कौन सी अकादमी करती है? पहली राजस्थान संस्कृत अकादमी, दूसरी राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी, तीसरी राजस्थान ब्रजभाषा अकादमी और चौथी राजस्थान उर्दू अकादमी। तो यहाँ पर जो दूसरे का राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान संस्कृत अकादमी स्वर, स्वर मंगला नामक पत्रिका का प्रकाशन करती है। दोस्तों जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए फटाफट कि आपके कितने क्वेश्चन राइट है और पूरे बताना, ताकि आपको लगे अगर आपके साथ मतलब मैं अभी आपको तीस क्वेश्चन कराऊंगा, तीस में से आपके बीस बाईस क्वेश्चन भी आपके राइट हो गए तो आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन श्योर है, चाहे CONSTABLE भर्ती हो, HIGH COURT भर्ती हो, पटवारी भर्ती हो या फिर राजस्थान की कोई सी भर्ती हो। तीसरा क्वेश्चन हमारा, राजस्थान में किस वर्ष राजभाषा ब्रजभाषा अकादमी की स्थापना की गई? यहाँ पर पूछा है किस वर्ष राजभाषा राजस्थान ब्रजभाषा अकादमी की स्थापना की गई। पहली उन्नीस सौ छाछठ में, दूसरी उन्नीस सौ बासठ में, तीसरी 1970 में और चौथी है यहाँ पर उन्नीस सौ अड़सठ में। तो यहाँ पर राजस्थान ब्रजभाषा अकादमी की जो स्थापना की गई वो कही गई है यहाँ पर उन्नीस सौ छाछठ में की गई है। चौथा क्वेश्चन हमारा, राज्य में राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी की स्थापना कब की गई? यहाँ पर 15 जुलाई उन्नीस सौ पैंसठ, दूसरा हमारा 15 जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ, तीसरा 10 जून उन्नीस सौ तिरसठ, चौथा पाँच मई पाँच मई उन्नीस सौ इकसठ। तो चौथे का जो राइट आंसर हो जाएगा, राजस्थान में हिंदी ग्रंथ अकादमी की स्थापना 15 जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ को की गई। उसके अलावा यहाँ पर है पांचवा क्वेश्चन है, राज्य का वह कौन सा जिला है जिसमें ब्रजभाषा नहीं बोली जाती है? यहाँ पर पूछा है ब्रजभाषा नहीं बोली जाती है। कोटा, धौलपुर, अलवर, भरतपुर। तो यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा दोस्तों, फटाफट बताइए। यहाँ पर जो राइट आंसर हो जाएगा कोटा हो जाएगा, क्योंकि कोटा में हाड़ौती भाषा बोली जाती है और उसके अलावा धौलपुर, भरतपुर, अलवर क्षेत्र में ये ब्रजभाषा बोली जाती है। मतलब अलवर में कम मात्रा में बोली जाती है, क्योंकि अलवर में मुख्यतः कौन सी भाषा बोली जाती है, मेवाती बोली जाती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कोटा हो जाएगा। छठा क्वेश्चन हमारा, छठा क्वेश्चन हमारा, राज्य के जिस क्षेत्र में बांगड़ी भाषा बोली जाती है वह क्षेत्र कौन सा है? राज्य के जिस क्षेत्र में बांगड़ी भाषा बोली जाती है वह क्षेत्र कौन सा है? पहला डूंगरपुर, दूसरा चूरू, तीसरा बाड़मेर जालोर, चौथा कोटा बूंदी। तो छठे का जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर, राज्य के जिस क्षेत्र में बांगड़ी बोली जाती है वो कौन सा है? डूंगरपुर है, क्योंकि बांगड़ी भाषा है ये मतलब गुजराती भाषा से मिलती जुलती है और गुजराती भाषा से मिलती जुलती होने के कारण जो आपको बताया डूंगरपुर और जो बांसवाड़ा क्षेत्र है वो गुजरात के बॉर्डर वाले मतलब गुजरात के समीप सीमावर्ती जिले हैं ये, इस कारण से यहाँ पर बांगड़ी भाषा बोली जाती है। सातवां क्वेश्चन हमारा, कटेर मेवाती का संबंध किससे है? पहला राज्य के पूर्वी भाग से, दूसरा राज्य के पश्चिमी भाग से, तीसरा राज्य के उत्तरी भाग से और चौथा राज्य के दक्षिणी भाग से। तो यहाँ पर जो सातवें का राइट आंसर हो जाएगा पहला हो जाएगा यहाँ पर राज्य के पूर्वी भाग से। जो कटेर मेवाती का संबंध है किससे? राज्य के पूर्वी भाग से है। आठवां क्वेश्चन हमारा, राजस्थान के किस बोली में गुजराती बोली का भी मिश्रण माना गया है? राजस्थान की किस बोली में गुजराती बोली का भी मिश्रण माना गया है? पहला मेवाड़ी, दूसरी मेवाती, तीसरी बांगड़ी, चौथी उक्त सभी। तो आठवें का जो राइट आंसर हो जाएगा, राजस्थान में गुजराती बोली का मिश्रण बांगड़ी में माना गया है, क्योंकि बांगड़ी डूंगरपुर बांसवाड़ा क्षेत्र में बोली जाती है और गुजरात के सीमावर्ती जिले होने के कारण यहाँ पर गुजराती भाषा का भी मतलब वहाँ पर मिश्रण आ जाता है, इस कारण से ये गुजराती भाषा का भी मिश्रण है और इसे बांगड़ी कहा जाता है। नवा क्वेश्चन हमारा, खेराड़ी बोली किस क्षेत्र में बोली जाती है? पहली कोटा चित्तौड़गढ़ में, दूसरी बीकानेर में, तीसरी सात क्षेत्र में, चौथी बूंदी व शाहपुरा में। तो नौवे का जो राइट आंसर हो जाएगा खेराड़ी बोली बूंदी व शाहपुरा में बोली जाती है। दसवां क्वेश्चन हमारा, दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में बोली जाती है? पहली सोंडवाड़ी, दूसरी रांगड़ी, तीसरी मालवी, चौथी ये सभी। दक्षिणी पूर्वी राजस्थान पूछा है यहाँ पर। दक्षिणी पूर्वी राजस्थान आपको पता है यहाँ पर दक्षिण है, यहाँ पर पूर्वी है, तो यहाँ पर कौन सी भाषा बोली जाती है? तो यहाँ पर दसवें क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में जो भाषा बोली जाती है वह कौन सी है? वह ये सभी। वहाँ पर सोंडवाड़ी भी बोली जाती है, रांगड़ी भी बोली जाती है और मालवी भी बोली जाती है। उसके अलावा वहाँ की जो मुख्यतः भाषा कौन सी है? मेन हाड़ौती भाषा है। उसके अलावा ग्यारहवां है हमारा, जिस भाषा की उप मुख्य बोलियाँ रतलामी, उमटवाड़ी और सोंडवाड़ी वे पाटवी है। मतलब जिस भाषा की उपबोलियाँ रतलामी, उमटवादी, तोड़वाड़ी वे पाटवी है, वे कौन सी भाषा है? तो ग्यारहवें का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा पहला हो जाएगा मालवी हो जाएगा। और उसके अलावा जो मालवी मुख्यतः कहाँ पर बोली जाती है? मालवी मुख्यतः एमपी में बोली जाती है। उसके अलावा चित्तौड़गढ़, थोड़ा झालावाड़ का क्षेत्र, थोड़ा कोटा का क्षेत्र, ये भी आ जाते हैं, यहाँ पर भी मालवी भाषा बोली जाती है। लेकिन जो मालवी मुख्यतः बोली जाती है वह बोली जाती है एमपी में बोली जाती है। जैसे इंदौर देख लो आप, मंदसौर देख लो, यहाँ पर मालवी भाषा बोली जाती है। और मालवी भाषा को काफ़ी मीठी भाषा बोली मतलब माना जाता है, इसको बहुत मीठी भाषा है ये। उसके अलावा यहाँ पर है हमारा बारहवां क्वेश्चन है हमारा बारहवां है, राज्य के कोटा, झालावाड़ व प्रतापगढ़ में कौन सी भाषा बोली जाती है? यहाँ पर पूछा है राज्य के कोटा, झालावाड़, प्रतापगढ़ में कौन सी भाषा बोली जाती है? तो बारहवें का यहाँ पर पहला बांगड़ी, दूसरी मालवी, तीसरी रांगड़ी, चौथी उक्त सभी। तो बारहवें का जो राइट आंसर हो जाएगा कोटा, झालावाड़, प्रतापगढ़ में मालवी भाषा बोली जाती है और ये काफ़ी मीठी भाषा बोली जाती है। तेरहवां क्वेश्चन हमारा, छः का प्रयोग वर्तमान के लिए तथा छी का प्रयोग, छी छा का प्रयोग भूतकाल के लिए होता है। पहला हाड़ौती में, दूसरा मालवी में, तीसरा रांगड़ी में, चौथा किसी में नहीं। तो यहाँ पर जो तेरहवें का राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा हमारा पहला हो जाएगा हाड़ौती में। छः का जो प्रयोग होता है वो हाड़ौती में किया जाता है। चौदहवां क्वेश्चन है हमारा, दक्षिणी राजस्थान में मुख्यतः कौन सी भाषा बोली जाती है? पहली रांगड़ी, दूसरी भीली, तीसरी निमाड़ी, चौथी उक्त में से कोई नहीं। तो चौदहवां क्वेश्चन हमारा, तो चौदह का जो राइट आंसर हो जाएगा दक्षिणी राजस्थान में जो मुख्यतः भाषा बोली जाती है। अब दक्षिणी राजस्थान आपको पता होगा, दक्षिणी राजस्थान यहाँ पर तो हमारा दक्षिण हो गया और यहाँ पर यहाँ पर हमारा दक्षिणी राजस्थान हो गया। यहाँ पर यहाँ की पूछ रहा है कि मतलब दक्षिणी राजस्थान में मुख्यतः कौन सी भाषा बोली जाती है, तो यहाँ पर निमाड़ी बोली जाती है। पंद्रहवां क्वेश्चन है हमारा, ब्रज भाषा के बारे में सत्य है। यह मुख्यतः भरतपुर धौलपुर में बोली जाती है। दूसरा ये मुख्यतः कोटा और बूंदी में बोली जाती है। तीसरा ये मुख्यतः जयपुर जोधपुर में बोली जाती है और चौथा उक्त में से कहीं नहीं। तो पंद्रहवें का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा पहला हो जाएगा, ये मुख्यतः भरतपुर और धौलपुर में बोली जाती है, क्योंकि भरतपुर और धौलपुर उत्तर प्रदेश की सीमा से मिलते हैं, वहाँ के सीमावर्ती जिले, इस कारण से वहाँ पर ब्रजभाषा का प्रभाव है, इस कारण से वहाँ पर भरतपुर और धौलपुर में ब्रजभाषा बोली जाती है। सोलहवां क्वेश्चन हमारा, जिस बोली में चे और छे का उच्चारण होता है से हो जाता है, जहाँ पर मतलब चे और छे का उच्चारण होता है वहाँ पर से का क्या मतलब हो जाता है, मतलब वहाँ पर से के लिए चे और छे का उच्चारण किया जाता है, मतलब उसका से होता है। तो यहाँ पर पूछा है कि से का क्या हो जाता है। तो सोलहवां क्वेश्चन है हमारा, सोलहवें में पहला यहाँ पर से हो जाता है, पहला है मतलब चे और छे मिल करके से हो जाता है। तो कौन सी भाषा में होता है? तो मेवाड़ी में, दूसरा बांगड़ी में, तीसरा रांगड़ी में, चौथा सभी में। तो सोलहवें का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा बांगड़ी में हो जाएगा। सत्रहवां क्वेश्चन है हमारा, राजस्थानी शोध संस्थान जो कि जोधपुर में कार्यरत है उसके संचालक कौन है? पहला अगरचंद नाहटा, दूसरा नारायण सिंह भाटी, तीसरा नरपति नाल है, चौथा कमल कोठारी। यहाँ पर है मतलब राजस्थानी शोध संस्थान जो कि जोधपुर में कार्यरत है उसके संचालक कौन है? तो दूसरे का जो राइट आंसर हो जाएगा वो नारायण सिंह भाटी हो जाएगा। अट्ठारहवां क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, अट्ठारहवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं। हमारा अट्ठारहवां क्वेश्चन है यहाँ पर, व्रत कथा कोश। जहाँ दोस्तों व्रत कथा कोश एवं कुंवल मल्याला कुवल्य माला प्रसिद्ध ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए हैं? कुंवल मल्याला और व्रत कथा कोश किस भाषा में लिखे गए हैं? पहले संस्कृत में, दूसरे राजस्थान में, तीसरे अंग्रेजी में, चौथे हिंदी में। तो अट्ठारहवें का जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर जो कुंवल मल्याला और व्रत कथा कोश लिखे हुए संस्कृत भाषा में लिखे गए हैं। उन्नीसवां क्वेश्चन हमारा, निम्न में से किस विद्वान के द्वारा राजस्थान की भाषा का प्रथम व्याकरण लिखा गया है? पहला सीताराम लालस के द्वारा, दूसरा रामकरण औसपा, तीसरा विजयदान देता, चौथा महाराणा कुंभा। तो उन्नीसवें का जो राइट आंसर हो जाएगा दूसरा हो जाएगा हमारा रामकरण आसोपा के द्वारा राजस्थानी भाषा का प्रथम व्याकरण लिखा गया है। बीसवां क्वेश्चन हमारा, संस्कृत ग्रंथ है। पहला शिशुपाल वध, दूसरा वंश भास्कर, तीसरा ब्रज भाषा, चौथा उक्त सभी। तो यहाँ पर हमारे बीसवें का जो राइट आंसर हो जाएगा शिशुपाल वध है, मतलब शिशुपाल वध है वो एक संस्कृत में लिखा गया है, मतलब एक तरह से संस्कृत ग्रंथ है वो। इक्कीसवां क्वेश्चन हमारा, चारण शैली दूसरे किस नाम से जानी जाती है? चारण शैली के बारे में पूछा गया यहाँ पर, चारण शैली दूसरे किस नाम से जानी जाती है? पहला पिंगल, दूसरा खड़ी, तीसरा डिंगल, चौथा भाट। तो इक्कीसवें का जो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर तीसरा हो जाएगा डिंगल। चारण शैली दूसरे नाम से जानी जाती है वो डिंगल नाम से जानी जाती है। बाईसवां क्वेश्चन हमारा, निम्न से कौन सा मारवाड़ी भाषा का साहित्यिक साहित्यिक रूप है? पहला पिंगल, दूसरा अपभ्रंश, तीसरा ब्रज, चौथा डिंगल। तो यहाँ पर जो बाईसवें का जो आंसर हो जाएगा हो जाएगा हमारा, दोस्तों जल्दी से बताइए आप क्या आंसर होगा। यहाँ पर हो जाएगा डिंगल हो जाएगा, क्योंकि मारवाड़ी भाषा दो भाषा है पिंगल और डिंगल। तो मारवाड़ी भाषा का जो साहित्यिक रूप किसको माना जाता है, वो माना जाता है हमारा डिंगल को माना जाता है। और उसके अलावा यहाँ पर पूर्वी में कौन सी बोली जाती है, पिंगल बोली जाती है। तेईसवां हमारा, राज्य की मूल भाषा कौन सी है? पहली ब्रज भाषा, दूसरी मालवी, तीसरी मारवाड़ी, चौथी राजस्थानी। तो यहाँ पर जो तेईसवें का राइट आंसर हो जाएगा, मतलब राजस्थान की जो मानक रूप या मानक भाषा, मतलब राजस्थान की प्रमुख जो भाषा बोली जाती है और सबसे लोगों के द्वारा सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल जो भाषा बोली जाती है वो मारवाड़ी भाषा बोली जाती है। चौदहवां क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम दोस्तों। चौदहवां क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर, नहीं सर चौबीसवें दोस्तों, चौबीसवां क्वेश्चन, चौबीसवां क्वेश्चन है हमारा, संत दादू दयाल तथा उनके शिष्यों की रचनाएं किस भाषा में लिखी गई है? पहली मालवी में, दूसरी ढूंढाड़ी में, तीसरी बांगड़ी में, चौथी मारवाड़ी में। तो चौबीसवें का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा ढूंढाड़ी हो जाएगा। पच्चीसवां क्वेश्चन हमारा, ग्रियर्सन ने राजस्थानी भाषाओं बोलियों का जो वर्गीकरण क्षेत्रों के साथ किया उसे सुमेलित कीजिए। पहला पश्चिमी राजस्थान बांगड़ी क्षेत्र, ये तो बोलियां, उसके अलावा क्षेत्र बताया यहाँ पर मारवाड़ी मेवाती। तो हमें यहाँ पर इनको क्या मतलब सही क्रम में आपको जमाना है यहाँ पर। तो अब हम यहाँ पर चलते हैं, पच्चीसवें में क्या आंसर हो जाएगा हमारा, पच्चीसवें का हो जाएगा यहाँ पर पश्चिमी राजस्थान मारवाड़ी मेवाती, उत्तरी राजस्थान अहिरवाटी मेवाती। तो हाँ, तो दोस्तों पच्चीसवें का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा पहला हो जाएगा, यहाँ पर पहला हो जाएगा। मतलब यहाँ पर पश्चिमी राजस्थान और बांगड़ी से, मतलब यहाँ पर पूरे क्रम सही है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर पूरे सीक्वेंस सही है, तो इसका जो पहला आंसर हो जाएगा। छब्बीसवां क्वेश्चन है हमारा, छब्बीसवें क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम। छब्बीसवां क्वेश्चन है हमारा, यहाँ पर हमें सुमेलित करना है दोस्तों। छब्बीसवें क्वेश्चन में हमें क्या करना है, सुमेलित करना है। नगर को भाषा के साथ में हमें सुमेलित करना है ना। तो पहला है हमारा बांसवाड़ा में बांगड़ी बोली जाती है, दूसरा भरतपुर में ब्रज बोली जाती है, तीसरा कोटा में हाड़ौती बोली जाती है, चौथा जयपुर में ढूंढाड़ी बोली जाती है। तो दोस्तों ये एकदम पहला वाला सही है यहाँ पर, क्योंकि जैसा कि आपको पता है बांसवाड़ा में बांगड़ी बोली जाती है, बांसवाड़ा और डूंगरपुर में, क्योंकि ये गुजरात की सीमा के अधीन आते हैं और गुजरात की सीमा का कारण कारण यहाँ पर गुजराती भाषा का ये मिश्रण माना जाता है। भरतपुर में ब्रज भाषा बोली जाती है, मतलब भरतपुर और धौलपुर की जो मुख्य भाषा है वो ब्रज भाषा है, क्योंकि ये मतलब यूपी से इसकी सीमा मिलती है तो वहाँ के सीमावर्ती जिले के कारण यहाँ पर ब्रज भाषा का बोलचाल है। उसके अलावा कोटा में हाड़ौती बोली जाती है, कोटा बूंदी बारा झालावाड़, मतलब पूरे कोटा संभाग में ये हाड़ौती भाषा बोली जाती है। उसके अलावा जयपुर का आपको पता ही है, जयपुर टोंक में इनमें ढूंढाड़ी भाषा बोली जाती है। उसके अलावा सत्ताईसवां क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से किस स्थान पर राजस्थानी भाषा साहित्य अकादमी स्थित है? सत्ताईसवें क्वेश्चन है हमारा, तो यहाँ पर सत्ताईसवें का आंसर देना हमें। पहला जोधपुर में, दूसरा अलवर में, तीसरा भरतपुर में, चौथा जयपुर में। तो यहाँ पर जो सत्ताईसवें का जो राइट आंसर हो जाएगा हमारा दोस्तों, यहाँ पर जो राजस्थानी भाषा साहित्य अकादमी, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा जयपुर हो जाएगा। अट्ठाईसवां क्वेश्चन हमारा, ऐसी कौन सी भाषा है जिसे आठवीं अनुसूची में स्थान नहीं मिल पाया है? पहला है राजस्थानी, दूसरा संस्कृत, तीसरा बंगाली, चौथी उड़िया। तो अट्ठाईसवें का जो राइट आंसर हो जाएगा हो जाएगा पहला हो जाएगा हमारा राजस्थानी हो जाएगा। ऐसी कौन सी भाषा है जिसे आठवीं अनुसूची में स्थान नहीं मिल पाया है, तो हमारी राजस्थानी भाषा हो जाएगा। बाकी संस्कृत, बंगाली और उड़िया इन सभी को राजस्थानी भाषा में मतलब इन सभी को दूसरी मतलब आठवीं सूची में स्थान मिल चुका है। और आठवीं सूची में लगभग या तो बाईस या फिर चौबीस भाषा है, आप एक बार कंफर्म कर लेते हैं, वैसे तो बाईस ही होगी उसमें। उनतीसवां क्वेश्चन हमारा, यहाँ पर हमें बोलियों को उनके मुख्य क्षेत्र से क्या करना है, हमें सुमेलित करना है। बांगड़ी उत्तर प्रदेश में दिल्ली की सीमा पर राज्य का भाग है। हाड़ौती उदयपुर, कोटा बूंदी, ब्रज, डूंगरपुर, सिरोही, बांसवाड़ा, उदयपुर, मेवाड़ी, जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर तथा शेखावटी, उसके अलावा मारवाड़ी, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा और उदयपुर। तो यहाँ पर उनतीसवें का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा यहाँ पर पहला हो जाएगा। उनतीसवें का राइट आंसर हो जाएगा पहला हो जाएगा। यहाँ पर देख लो आप बांगड़ी कहाँ पर बोली जाती है, जैसे कि मैंने आपको बताया इसका तीसरा हो जाएगा। इसको बांगड़ी को डूंगरपुर, सिरोही और बांसवाड़ा और उदयपुर में बोला जाता है। उसके अलावा हाड़ौती, कोटा, बूंदी और उसके अलावा थोड़ा उदयपुर में भी बोली जाती है। उसके अलावा जो हाड़ौती बोली जाती है कोटा, बूंदी और बारां में भी बोली जाती है। ब्रज भाषा कहाँ बोली जाती है? ब्रज भाषा जो बोली जाती है दोस्तों ये उत्तर प्रदेश और दिल्ली की सीमा के राज्य के भाग में बोली जाती है, तो यहाँ पर इसका पहला हो जाएगा। मेवाड़ी कहाँ पर बोली जाती है? मेवाड़ी का बिल्कुल सही है यहाँ पर जैसलमेर, जोधपुर, बीकानेर तथा शेखावटी में बोली जाती है। उसके अलावा मारवाड़ी कहाँ पर बोली जाती है? तो मारवाड़ी बोली जाती है वो मारवाड़ी दोस्तों मारवाड़ी तो जैसलमेर, जोधपुर, दोस्तों गलत हो गया, मारवाड़ी बोली जाती है। मारवाड़ी के लिए चौथा आ जाएगा यहाँ पर जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर तथा शेखावटी में बोली जाती है। उसके अलावा जो मेवाड़ी बोली जाती है वो बोली जाती है चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा और उदयपुर में बोली जाती है। तीसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन हमारा, तीसरा क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्तों। हमारा तीसरा क्वेश्चन है यहाँ पर, मतलब यहाँ पर हमें बोलियों को मुख्य क्षेत्र से सुमेलित करना है। ढूंढाड़ी जयपुर में, ये भी सही है। मालवी कोटा झालावाड़ में, ये भी सही है। मेवाती करौली, भरतपुर, धौलपुर, अलवर में, ये भी सही है। खेराड़ी, शाहपुरा, बूंदी, पंजाबी मिश्रित श्रीनगर में। तो दोस्तों ये सही है। यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा पहला हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, तीसरे का जो राइट आंसर हो जाएगा वो पहला हो जाएगा। यहाँ पर सभी अपने अपने स्थान पर सुमेलित है। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। अगर वीडियो सही लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर लास्ट तक बने रहे तो एक से दो महीने के अंदर अंदर आपका पूरा कोर्स खत्म करवा दें, क्योंकि हम जितनी मेहनत कर रहे हैं मुझे नहीं लगता कोई दूसरा चैनल वाला कर रहा होगा। तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि और आपके जो भी दोस्त CONSTABLE, पटवारी, उसके अलावा HIGH COURT की भर्ती की तैयारी कर रहे हैं वहाँ तक भी इस वीडियो को शेयर कर दे ताकि वो भी चैनल को सब्सक्राइब कर ले और दोस्तों ताकि सभी का सिलेक्शन हो जाए। आपको यही दुआ करते हैं। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।